नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। UPSSSC VDO 2018, जैसे ही ये नाम लेते हैं तो वैसे ही एक नाइंसाफ़ी जो सिलेक्टेड अभ्यर्थियों के साथ हुई है वो सामने आ जाती है। वो दिन जब इस भर्ती को पूरा होने के बाद निरस्त कर दिया गया था, केवल एक कारण से कि इसमें धांधली हुई थी और कुछ लोग गिरफ्तार हुए थे, उस वजह से इस पूरी भर्ती को रद्द कर दिया गया था। उसके बाद VDO 2018 के अभ्यर्थियों ने कोर्ट जाने का निर्णय लिया और ठीक भी निर्णय था, कोर्ट जाना भी चाहिए, क्योंकि UPSSSC आयोग की गलती सिलेक्टेड कैंडिडेट्स क्यों भुगते हैं। एक अभ्यर्थी जो तैयारी करता है, किस कठिन परिस्थितियों में वो तैयारी करता है, कोई घर छोड़ के, कोई घर से दूर रह के तैयारी करता है, केवल दाल चावल खा के तैयारी करता है। खैर ये सब बहुत सारी बड़ी बातें हो जाएंगी, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, लेकिन एक अभ्यर्थी बहुत सारे कष्टों को और बहुत सारे संघर्ष के बाद किसी में फाइनल सिलेक्शन लेता है और फाइनल सिलेक्शन के बाद ज्वाइनिंग का इंतज़ार करता है। फाइनल सिलेक्शन, फाइनल रिजल्ट के बाद और जो ज्वाइनिंग का जो बीच का पीरियड होता है वो सबसे खुशनुमा वक्त होता है, जब आपके घर परिवार वाले सब जानते हैं कि आप सिलेक्ट हो गए हैं और अब आपकी नौकरी लग गई है। लेकिन सबसे दर्दनाक चीज़ VDO 2018 वालों के साथ हुई, फाइनल परिणाम आने के बाद उनका जो है पूरा का पूरा पेपर निरस्त कर दिया गया। हम और आप सिर्फ ये पीड़ा कह सकते हैं, समझने का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन उस पीड़ा को समझ नहीं सकते जो VDO 2018 वालों पर बीती है। कुछ की शादी तय हो गई थी, कुछ के साथ कई और चीज़ें थी, कोई घर बनवा रहा था, किसी कोई प्लॉट लेना चाह रहा होगा, किसी का घर का मरम्मत होना होगा, किसी को कुछ किसी की मदद करनी रही होगी, घर वालों की मदद करनी रही होगी। तमाम चीज़ें होती हैं मिडिल क्लास फैमिली में जो सरकारें और ये आयोग में बैठे अधिकारी ये नहीं समझ पाएंगे, इनके बस की बात है भी नहीं और ये समझ भी नहीं पाएंगे। तो अब आप लोगों के लिए एक छोटी सी खुशखबरी है। वीडियो, ये वीडियो बनाने का मकसद ऐसा नहीं है मित्रों की आप लोगों को एक दिलासा देना या कुछ ऐसा कुछ नहीं है। एक छोटी सी खबर थी जो आप लोगों के लिए जानने ज़रूरी थी और आप ही लोगों के हित के लिए है, तो इसलिए वीडियो बनाया जा रहा है। इस वीडियो को किसी से शेयर मत कीजिएगा। मैं नहीं कह रहा कि सबसे शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और ये फलाना ढिमकाना दीजिएगा, कुछ नहीं। जो VDO 2018 वाले जो सिलेक्ट हुए थे कैंडिडेट, चाहे अठारह नौ सौ, उन्नीस सौ या दो हज़ार, जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट हुए थे, उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचा दीजिएगा ताकि उनके दिल को थोड़ा सा सुकून मिले, क्योंकि जो पीड़ा, जिस पीड़ा से वो गुजरे हैं वो आप और हम समझ नहीं सकते। तो ये वीडियो सिर्फ VDO 2018 वालों के लिए है, बाकी लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं वीडियो को, और नहीं तो कोई बात नहीं। अब मुद्दे की बात करते हैं कि ये खुशखबरी है क्या।
कोर्ट, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि अभ्यर्थी कोर्ट जाना चाह रहे थे, कोर्ट में याचिका दाखिल होनी थी, लेकिन उसी बीच एक कोरोना की दूसरी लहर और तमाम चीज़ें आ गई और कोर्टें बंद हो गई, हाई कोर्ट बंद हो गया। तो वीडियो 2018 वालों जो पीड़ा थी वो और बढ़ गई कि एक इंसाफ का एक हम आ, देख रहे थे एक कि हमको इंसाफ मिल जाएगा कोर्ट से, कोर्ट भी बंद हो गया। लेकिन अब आपके लिए खुशखबरी है। खुशखबरी ये है कि कल वीडियो 2018 भर्ती की जो याचिका है, वीडियो 2018 जो परिणा जो भर्ती रद्द की गई, जो परीक्षा रद्द की गई, उसकी याचिका की सुनवाई कल इलाहाबाद हाई कोर्ट में होगी। ठीक है, तो ये खुशखबरी है। और कि क्यों है मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जब ये याचिका दाखिल की गई थी उसके बाद जब कोर्टें बंद हो जाती हैं तो कोर्टें बंद होने के बाद तरीका ये होता है कि अगर वकील को ऐसा लगता है या अभ्यर्थी जो पिटिशनर उसको ऐसा लगता है कि मेरा केस अर्जेंट है, उसको सुनना चाहिए कोर्ट को, भले ही कोर्ट बंद है लेकिन आप अर्जेंट बेसिस पे आवेदन कर सकते हैं। एक बार आवेदन किया गया वकीलों द्वारा, वीडियो 2018 की भर जो परिणाम रद्द किया गया, भर, भर परीक्षा रद्द की गई, कोर्ट ने कहा कि नहीं नहीं ये अर्जेंट मैटर नहीं है, उसको एक्सेप्ट नहीं किया अर्जेंट सुनवाई को। दोबारा वकीलों ने किया कि भाई बहुत अर्जेंट मैटर है और बच्चे बहुत परेशान हैं, तो ऐसा करके मेल किया गया और कोर्ट ने, हाई कोर्ट रजिस्ट्रार जनरल जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है हाई कोर्ट का, उसने अभ्यर्थियों की पीड़ाओं पीड़ा को समझा और कल की डेट फिक्स कर दी है आपकी सुनवाई के लिए। मैं विद प्रूफ आप लोगों को दिखा देता हूं अभी। तो ये है दोस्तों, ये आपका याचिका संख्या है पाँच नौ एक तीन दो हज़ार इक्कीस, फाइल की गई है सत्ताईस अप्रैल को, रजिस्ट्रेशन अट्ठाईस अप्रैल को हुआ है। वकील हैं आपके जय सिंह यादव और राधाकांत ओझा, सीनियर एडवोकेट हैं आर के ओझा, इन्होंने फाइल की है। मतलब ये आपके वकील हैं विकास तिवारी एंड 124 अदर्स, 125 के आसपास आपके पिटिशनर हैं। और भी रिटें हैं, ये एक रिट है और भी कनेक्टेड रिटें हैं, ठीक है, इससे कई सारी रिटें कनेक्टेड हैं, अलग अलग वकील। ये इस इस रिट संख्या की मैं बात कर रहा हूँ, पाँच नौ एक तीन दो हज़ार इक्कीस। अब देखिए अर्जेंसी एप्लीकेशन की जो मैंने आपको बात बताई वो यहाँ पे देखिए आपको दिख जाएगा। अर्जेंसी एप्लीकेशन ये देखिए, ये डाली गई आपकी urgency application Vikas Tiwari and एक सौ चौबीस अदर्स। पंद्रह मई को अर्जेंसी एप्लीकेशन फाइल की गई। देखिए नेक्स्ट आपका अट्ठारह मई आपका डिस्पोजल डेट दिखा रहा है, मतलब अट्ठाईस अट्ठाईस अट्ठारह फरवरी अट्ठाईस अट्ठारह मई सॉरी अट्ठारह मई को आपका ये सुना जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब है कि कल आपका ये केस जो है पहली बार सुना जाएगा और कुछ अंतरिम आदेश या कुछ भी आ सकता है। देखिए होप सो कि आ जाए। और ये एक अच्छी खबर थी, आप लोगों को जानना ज़रूरी था, इसलिए ये खबर आप लोगों को दी जा रही है कि 15 मई। और ये जो इसमें जो कैंडिडेट्स जो पीछे लगे हुए हैं, कुछ लोगों का बहुत योगदान है, कुछ अभ्यर्थी इसमें जी जान से लगे हुए हैं, उन्हीं की बदौलत ये संभव हो सका है कि ये आपका वीडियो 2018 भर्ती जो पाँच नौ एक तीन दो हज़ार इक्कीस रिट है, इसकी सुनवाई कल होने जा रही है कोर्ट में 18 मई को। ये कल आपकी इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनी जाएगी। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनी जाएगी, लखनऊ बेंच में नहीं, इलाहाबाद हाई कोर्ट में इसकी सुनवाई कल होगी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि कल यह जो आपकी सुनवाई है वीडियो 2018 में, ये कुछ ना कुछ लेकर आए, इंसाफ हो आप लोगों के साथ, जो भी जिनके साथ भी अन्याय हुआ है, जिन नाइंसाफ़ी हुई है, ठीक है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भैया देखो सभी के साथ नाइंसाफ़ी हुई है, उनके साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं हुई है जिन्होंने धांधली करके परीक्षा पास की है, उनको तो यही सिला मिलना चाहिए, उनको तो जेल में ही रहना चाहिए, ठीक है। और उन्हीं को नहीं, अभी इंसाफ अधूरा हुआ है। अभी जो UPSSSC के लोग हैं जो इसमें शामिल हैं या जो बड़े लोग हैं जो इसमें शामिल हैं, उनको भी जेल होनी चाहिए, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, उनकी संपत्ति जब्त होनी चाहिए। मैं तो कह रहा हूँ किसी भर्ती में इस तरह की धांधली होना कि फाइनल रिजल्ट आने के बाद उसको कैंसिल कर देना, ये बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है। तो जो भी इसके पीछे जो है दोषी लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी ही चाहिए, चाहे वो किसी भी पद पर बैठे हों, चाहे वो आयोग के लोग हों, चाहे कहीं के भी लोग हों, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए जो है। और अब कल तो हाई कोर्ट इसको सुनेगा ही, तो वो खुद ही देखेगा भैया इसी क्या मतलब इतनी क्या धांधली हो गई तो कोई भर्ती को फाइनल होने के बाद रद्द करना पड़ा। तो देखने की बात होती है कि कल 18 मई को ये सुनवाई है, इसमें क्या होता है क्या नहीं होता है। महेश चंद्र त्रिपाठी माननीय न्यायमूर्ति हैं, जो जज साहब हैं, वो इस केस को केस को सुनेंगे। महेश चंद्र त्रिपाठी जी की बेंच में ये केस कल के लिए लिस्टिंग के लिए लगा हुआ है, क्योंकि यहाँ फॉर ऑर्डर लिखा हुआ है तो हो सकता है कल कुछ इंटरिम ऑर्डर भी हो जाए, है ना। लेकिन कल ये केस लगा हुआ है, जो भी चीज़ें होंगी केस से अपडेट्स होगा वो आपको इस चैनल के माध्यम से, Govt Jobs UP के माध्यम से प्रदान कर दी जाएंगी, दे दी जाएंगी। सम, जैसे समय पे जैसी भी जानकारी मिलेगी, पुख्ता जानकारी जब मिलेगी तभी प्रदान की जाएगी। वीडियो को, वीडियो दो, इस वीडियो को UPSSSC VDO 2018 भर्ती के अभ्यर्थियों के साथ जरूर शेयर कर दें, ठीक है। और आप आगे की भी अपडेट्स चाहिए होंगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, आपको आगे की अपडेट्स मिलती रहेगी। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।